हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। सो, आज सेट का पेपर था जे एंड के में, तो उसी का सेट का पेपर जो फर्स्ट पेपर था उसकी हमने जो है आंसर की प्रिपेयर करी है। ऑफिशियली नहीं है तो हमने अपनी तरफ से आंसर की जो है प्रिपेयर करी है। तो आपकी जो भी सीरीज़ थी, ये तो बेसिकली वाई सीरीज़ है, बट आप जो है अपने क्वेश्चन जो है वो चेक कर सकते हो। तो जल्दी से शुरू करेंगे और अपना क्वेश्चन पेपर निकाल लें और अपने आंसर जो है वो मैच करना शुरू कर दें। तो जल्दी से हम करेंगे आंसर की जो है कंप्लीट करते हैं जो भी है इसमें क्वेश्चन जो भी आए थे। पेपर जो था, पेपर का लेवल जो था सेट का अगर देखा जाए तो ठीक था, मॉडरेट लेवल था, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था। अब सब्जेक्ट पेपर जो था वो सब बच्चों का अलग अलग था, बट जो General Paper था first paper that is of moderate level, ठीक। तो चलो जल्दी से स्टार्ट करते हैं। जो फर्स्ट क्वेश्चन है, जो आपको एक यहाँ पे टेबल वाला क्वेश्चन आया था जिसमें डेली इनकम वाला जो क्वेश्चन था, तो इसमें जो आपका आंसर है, इसमें आपका जो आंसर है थर्टी एट आंसर आ रहा है। तो नोट कर लें, इसमें जो आपका आंसर है थर्टी एट आंसर आ रहा है। ये जो टेबल वाला क्वेश्चन आया था, अपने अपनी सीरीज़ में आप देखें कहाँ पे है क्वेश्चंस, तो वहाँ पे निकाल के आप इसको देख सकते हैं कि आपने क्या मार्क किया। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन जो है इस सीरीज़ का, वो दिया हुआ है condition of variables, conditions और characteristics that can take on different values and categories is called. तो इसका जो आंसर है बी, वेरिएबल बोला जाता है उसको। क्या बोला जाता है? वेरिएबल। आप अब देख लें कि ये कहाँ पे है क्वेश्चंस, तो आप इसको करेक्ट मार्क कर लें, ठीक है। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन है जो एक पाई चार्ट वाला क्वेश्चन आया था, उसमें सिंपल फॉर्मूला पूछा गया था। तो इसका आंसर जो है वो है डी आंसर है, component part divided by total into into three sixty, ठीक है। आ, उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, आपको एक फोर्थ क्वेश्चन आया था, there is an old adage that says I have if you can't measure it you can't manage it, ठीक है। ये वाला जो क्वेश्चन है, तो इसका जो आंसर है वो है आंसर आपका सी, की परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स, राइट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Then एक क्वेश्चन आया था आपको, British Airways merge with Iberia and Spanish airline, what kind of merger this was was this. तो ये जो मर्जर है वो आपका हॉरिजॉन्टल मर्जर है। कौन सा है? Horizontal merger. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Six question, as a good classroom communicator you are suppose to know about your, तो ये जो कम्युनिकेशन पे स्किल क्वेश्चन आया था, तो इसका है आर्टफुल पॉज, आर्टफुल पॉजेस। तो ये हमने जो है आंसर की प्रिपेयर करी है। हाँ, इसमें एक दो क्वेश्चन जो है ऊपर नीचे हो सकता है, तो मैक्सिमम क्वेश्चन जो है इसमें सही है, ठीक है।
उसके बाद figure out the components of non verbal communication वाला जो आपको क्वेश्चन आया था इन ए क्लासरूम, तो इसका आंसर जो है वो डी आंसर है, जिसमें आपको दिया गया है फेशियल एक्सप्रेशंस, उसके बाद काइनेसिक्स, उसके बाद पर्सनल स्पेस, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो है वो डी है। और जिसको जो वीडियो देख रहा है प्लीज़ इसको लाइक भी कर दें, और चैनल को जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपना जो है स्कोर जो है इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, ताकि हम एक मेरिट बना पाएँ कि कितना पेपर वन का जो है मेरिट जाएगा जे एंड के में, राइट। तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें। तो उसके बाद आपको एक आईसीटी के क्वेश्चन आया हुआ था कि which of the following statements regarding the features of the information and communication technology are true. तो इसमें जो फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन था ये दोनों सही थे, तो इसका जो आंसर है ए आंसर है। तो आप एक बार चेक कर ले, इसमें जो मैक्सिमाइज वाला कोई ऑप्शन था वो गलत था, बाकी दोनों ऑप्शन जो है वो बिल्कुल सही है। उसके बाद आपको मैच द फॉलोइंग आया था, जिसमें सॉफ्टवेयर दिया था और एप्लीकेशंस दी थी। क्या दिया था? सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशंस दी थी। आप देख लो अपने जो पेपर है, ये जो दिए थे सॉफ्टवेयर एस पी एस एस, उसके बाद ओरिजिनल, उसके बाद मेंडले और उसके बाद स्मर्थ ई गवर्नेंस। तो इसका जो आंसर है वो बी आंसर है, ठीक है। तो बी आंसर में जैसे एस पी एस एस जो है वो आपका क्वांटिटेटिव डाटा एनालिसिस के लिए होता है, उसके बाद ओरिजिनल जो है वो आपका प्लेगरिज्म के लिए यूज़ होता है, उसके बाद मेंडले जो है वो रेफरेंस मैनेजर के लिए होता है, डी जो है स्मार्ट ई गवर्नेंस जो है वो आपका प्रोसेस ऑटोमेशन फॉर यूनिवर्सिटीज़ के लिए होता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है बी आंसर है, ठीक। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, question number tenth, tenth question. तो टेंथ क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है communication with one self is known as. Very easy question था ये। तो कम्युनिकेशन जो हम खुद से करते हैं उसको हम कहते हैं इंट्रा पर्सनल, ठीक है। डी आंसर है इसका, इंट्रा पर्सनल, याद रखना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The misconception about intellectual history stems from. तो इंटेलेक्चुअल हिस्ट्री स्टेम्स फ्रॉम, इसमें जो आपका आंसर है that is cosmological beliefs, right. Question number twelfth, reasoning का क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन था, ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं था। तो इसमें बेसिकली जो भी पूछा गया था तो उसका आंसर है डी फाइव, ठीक है। रीजनिंग वाला देख लो, वेन डायग्राम का क्वेश्चन है, तो इसमें जो आंसर है वो है फाइव। और ये जो आपको आंसर की का जो पेपर है ना, ये आपको टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा, nucleus of knowledge academy करके टेलीग्राम है, तो वो आप ज्वाइन कर लें, तो वहाँ पे आपको जो है ये पूरा पेपर जो है फर्स्ट पेपर है वहाँ पे मिल जाएगा आंसर के साथ। उसके बाद thirteen question, knowledge of cosmological belief और moral ideas of a period can be drawn as a part of, इसका जो आंसर है that is D, intellectual history. ये दोनों क्वेश्चन ऊपर जो और नीचे क्वेश्चन थे दोनों सेम थे।
ठीक है। उसके बाद आ गया फोर्टीन्थ क्वेश्चन। अब फोर्टीन्थ क्वेश्चन क्या है? फोर्टीन्थ क्वेश्चन है कि transforming thoughts, ideas and message into verbal and non verbal sign is refer to as, इसका आंसर है सी, चैनलाइजेशन। ए और सी इन दोनों में डाउट है, ठीक है। तो आप देख लेना कि अभी जो ऑफिशियल की अगर आती है तो उसमें क्या आंसर होगा। इसमें दो, दो में डाउट है, एनकोडिंग भी आ सकता है इसमें और चैनलाइजेशन भी आ सकता है फोर्टीन में, राइट। उसके बाद ये आर्गूमेंट वाला क्वेश्चन है, देवदत्त वाला, which of the following is not an argument. तो इसमें जो आपका बी वाला क्वेश्चन आंसर है that is correct. Devdutt getting heavier and if he does not eat during the day he will eating at a night. तो बी इसका सही आंसर है जो देवदत्त वाला क्वेश्चन आया था। उसके बाद पैसेज पे आ जाओ, ठीक है, पैसेज पे आ जाओ। तो पैसेज का जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन था that is problem raised in the passage. तो इस पैसेज में जो प्रॉब्लम रेज्ड हुई थी तो वो क्या थी, that is inordinate development. तो इसका जो सही आंसर है फर्स्ट क्वेश्चन का that is D. उसके बाद de facto, so question number जो सेवनटीन है that is de facto values जो है इस पैसेज में उसका क्या मतलब था, उसका मतलब है what is. क्या मतलब है इसका, what is. उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो है that is according to the passage the first reality constitutes. तो फर्स्ट रियलिटी जो कॉन्स्टिट्यूट वाला जो क्वेश्चन था उसमें आपका आंसर है D, that is enlightened rationalism, ठीक है। उसके बाद एनकाउंटर टू कल्चर वाला जो क्वेश्चन है साइंटिफिक एंड ह्यूमन इम्प्लाइज, इसमें था डी वाला आंसर जो वो सही है, that is coexistence of quantity and quality, right. अब ट्वेंटियथ क्वेश्चन जो है the content of the passage, जो पैसेज का कंटेंट है इसका जो आंसर है that is C, right, axiomatic. Next question that is twenty fourth question, which of the following is the most important quality of a good teacher. तो quality of a good teacher जो है that is C answer है, that is content mastery and the reflective. Next question is twenty second question, what is the period of learning where no improvement of performance is made. तो इसमें आपका आंसर आएगा B, that is plateau, plateau of learning. उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन है open learning system. Next question आ गया आपका ओपन लर्निंग सिस्टम पे। तो ओपन लर्निंग सिस्टम जो है उसका आंसर है C, student can join any program at any time. Next twenty fourth question is the traditional teacher support system includes, इसमें आपका आएगा white board.
Twenty fifth question, the choice based credit system जो है वो है स्टूडेंट सेंट्रिक अप्रोच। कौन सी अप्रोच है? Student centric approach. उसके बाद आपको एक मैथ्स का क्वेश्चन आया था स्पीड के ऊपर, right, find the average speed. तो इसका जो सही आंसर है that is B, 24 kilometre per hour. <clears throat> उसके बाद आपको रीजनिंग का क्वेश्चन आया था ब्लड रिलेशन के ऊपर, वेरी इजी क्वेश्चन। इसका जो आंसर है that is A, son in law. क्या आंसर है इसका? सन इन लॉ। उसके बाद आपको एक असर्शन वाला क्वेश्चन आया था ई कॉमर्स से रिलेटेड। कौन सा क्वेश्चन आया था? ई कॉमर्स से रिलेटेड। तो इसमें जो है दोनों स्टेटमेंट्स जो थी वो सही हैं, both the statements are correct, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें अब स्टेटमेंट्स आई हैं twenty nine question e governance से रिलेटेड, रिच साइट समरी वाला जो क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका जो सही answer that is two and four, my space वाला जो ऑप्शन है और उसके बाद विकी वाला ऑप्शन जो है, ये दोनों करेक्ट है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टी क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is not benefit of information technology. तो बेनिफिट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो है वो है detecting detecting information, D D इसका सही आंसर है। उसके बाद आ गया effectiveness of communication can be traced from. तो इफेक्टिवनेस ऑफ कम्युनिकेशन जो है थर्टी वन, इसमें आपको जो है दो आंसर देखने को मिलेंगे, एक बी जो है, ठीक है, बी है, उसके बाद A B A D, A और बी, इसमें दो डाउटफुल है, ए और बी में जो है इसमें आपका आंसर हो सकता है, ठीक है। थर्टी वन जो आपका क्वेश्चन है, ए और बी इसका जो है आंसर हो सकता है। अब आ गया thirty second question, break down in verbal communication वाला जो क्वेश्चन है, इसमें जो आपका आंसर है दैट इज डी, एंट्रोपी। उसके बाद thirty third question is reasoning question आ गया मिसिंग नंबर वाला। तो मिसिंग नंबर में आपका ए आंसर था four six nine zero. Then आपका मैथ का क्वेश्चन आया था रेशो वाला, तो इसका आंसर है D, nine ratio eight ratio ten. उसके बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty five, calculate the average दिया था first ten prime numbers, but वो ऑड नंबर थे, तो इसका आंसर है वन वन फाइव पॉइंट एट। उसके बाद आ गया कमीशन की रिकमेंडेशन किसकी थी ये, जिसमें साइंस, एजुकेशन और रिसर्च जो था नेशनल इकोनॉमी के लिए एक्सेलेरेट करने के लिए, तो इसकी जो रिकमेंडेशन थी वो थी कोठारी कमीशन, कोठारी कमीशन, ठीक है। उसके बाद थर्टी सेवन्थ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। थर्टी सेवन्थ क्वेश्चन जो था हायर एजुकेशन की क्या ऑब्जेक्टिव है, तो इसमें है improvement of infrastructure, A option जो है वो गलत आ, सही है। उसके बाद University establish by the parliament वो हमारी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ होती हैं। वेरी इजी क्वेश्चन। उसके बाद आ गया गिवन स्टेटमेंट वाला, जिसमें इंस्टीट्यूशन दिया था in the field of higher education वाला, seeking ten years of age. उसके बाद डीम यूनिवर्सिटी जो थी उसमें five graduates post graduate department होने चाहिए। तो इसमें जो सही आंसर है वो आपका है डी ऑप्शन। ठीक है, कौन सा ऑप्शन है इसमें? डी ऑप्शन है इसमें। ठीक है, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं अगर आपको लगता है कि कोई आंसर गलत है तो ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। उसके बाद फोर्टी क्वेश्चन जो है that is N E P जो अभी हमारा चल रहा है एजुकेशन पॉलिसी ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे, उनका नाम है B, that is doctor K Kasturi Rangan. ठीक है, आपको अगर लगता है कि कोई क्वेश्चन गलत है आंसर तो आप ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं। अब आ गया रिसर्च। रिसर्च इज़ ए, इसके सारे ऑप्शन सही थे, A B C are true. Forty second question, variables and categories are specified in the final stage of content analysis, तो इसका आंसर है D. Internal criticism is done, तो इसका आंसर है to verify both the accuracy and authenticity of the sources, right. तो फोर्टी थ्री का जो आंसर है दैट इज डी। अब चलते हैं फोर्टी फोर्थ की तरफ। Which of the following is easiest method of matching the two groups of subject, तो इसमें जो हमारा है आंसर है B, forty fourth is B option. उसके बाद आ गया हाइपोथेसिस वाला क्वेश्चन, फोर्टी फाइव क्वेश्चन जो हाइपोथेसिस वाला आपको एक क्वेश्चन आया था, तो हाइपोथेसिस वाले क्वेश्चन में आपका जो है बी ऑप्शन, जिसमें एस्टेब्लिशिंग द रिसर्च प्रॉब्लम जो है वो आंसर है, राइट। उसके बाद आ गया ब्लू बेबी सिंड्रोम, जो डिजीज़ है वो किसकी वजह से होता है, वाटर में जब हमारा नाइट्रेट्स जो है वो मिक्स हो जाता है, फिर आपको ब्लू बेबी सिंड्रोम जो होता है उसकी वजह से होता है। उसके बाद है लव कैनाल ट्रेजेडी वाला जो क्वेश्चन है, इसमें आपको ए आंसर है, जिसमें है dumping of hazard hazardous chemicals in the landfills. Next question, very easy question, green house effect जो था मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन जो है वो किसका होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का। Then head of national biodiversity authority जो था वो हमारा है चेन्नई में। Then pioneer of human community interacted with the early environment was, उसके बाद उसका आंसर जो है वो है hunting and the gathering society. तो ये हमारी जो की थी हमने प्रिपेयर करी थी, तो ये की जो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और वीडियो के लास्ट में ज़रूर कमेंट करिएगा। और अगर लगता है कि आपको कोई क्वेश्चन इसमें गलत है तो ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा और अपना स्कोर्स जो है ज़रूर मेंशन करें। हमें बहुत ही ज़रूरी है स्कोर मेंशन करना कि ताकि हम देखें कि कितने स्कोर्स है बच्चों का और हम एक इसकी कट ऑफ जो है वो बना सकें, right. So thank you for watching, have a nice day.